इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 19 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से Current Affairs Funda ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें हम आपको Current Affairs के साथ साथ स्ट्रेटेजी के भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी Current Affairs Funda ऐप पर ही अवेलेबल हो पाएगा। इसके लिए आप हमारा PDF कोर्स बाय कर सकते हैं, ये सभी कंटेंट आपको हमारी ऐप पर मिल जाएगा। यदि आप हमारा PDF कोर्स बाय करना चाहते हैं तो लिंक आपको इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में मिलेगा। कोई भी आपका डाउट होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। सबसे पहले 18 फरवरी को पढ़े गए Current Affairs क्विकली रिवाइज कर लेते हैं। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी कि एनसीबी, इन्होंने डार्काथन 2022 इसको ऑर्गेनाइज किया है, इसका आयोजन किया है। ये ड्रग से संबंधित है। साथ ही आपको जानना चाहिए, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने ई रूपी वाउचर्स की लिमिट अब दस हज़ार रुपये से बढ़ाकर एक लाख रुपए कर दी है। रवि चोपड़ा जो भी जो कि सुप्रीम कोर्ट द्वारा अपॉइंटेड चार धाम प्रोजेक्ट कमेटी के हेड थे, इन्होंने अपनी इस पोजीशन से रिज़ाइन कर दिया है। अदीस अबाबा जो कि यूथोपिया की कैपिटल है, ये thirty fifth African Union summit का वेन्यू रहा, आयोजन स्थल रहा। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो कि लखनऊ में है, जिसे लखनऊ एयरपोर्ट भी कहते हैं, इसे the voice of the customer award दिया गया है एयरपोर्ट्स काउंसिल इंटरनेशनल के द्वारा। देखिए और भी एयरपोर्ट्स को दिया गया है, उनको भी हम क्वेश्चन में कवर करेंगे। आईआईटी मद्रास ने एक interdisciplinary water management and policy centre establish किया है जिसका नाम है एक्वा मैप। नासा ने सन से संबंधित यानी कि सूरज से संबंधित, सूरज की जो डायनामिक्स है उसको समझने से संबंधित दो साइंस मिशंस सिलेक्ट किए हैं, जिनमें से एक है मल्टी स्लिट सोलर एक्सप्लोरर यानी कि म्यूज और दूसरा है हेलियो स्वाम। आपको जानना चाहिए, नीति आयोग ने फ़ोन पे के साथ मिलकर द फिनटेक ओपन हैकाथॉन इसको लॉन्च किया। जैगुआर लैंड रोवर इसने ऑटोमेटेड ड्राइविंग सिस्टम के लिए एनवीडिया के साथ पार्टनरशिप की है। इंडिगो एयरलाइन ने अपने काचिंग क्रेडिट कार्ड होल्डर्स के लिए इंडियन ऑयल के साथ पार्टनरशिप की है, जिसमें इन्हें कुछ जो पॉइंट्स मिलते हैं, अवार्ड पॉइंट्स मिलते हैं, यदि ये इंडियन ऑयल में जो है इस कार्ड का यूज़ करके पे करते हैं। महाराष्ट्र ने कैंसर से बचने के लिए होप एक्सप्रेस अनाउंस किया है। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने मुंबई में राजभवन में दरबार हॉल को इनॉग्रेट किया। ईरान ने नई मिसाइल अनवील की है, अनावरण की है, इसका नाम है खैबर बस्टर।
बिमल जालान ने एक बुक लिखी है जिसका नाम है India Reckoning Rewards and Discontents of Democracy. और आपको जानना चाहिए बिहार ने खादी को प्रमोट करने के लिए मनोज तिवारी को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। तो चलिए फिर अब देखते हैं 19 फरवरी तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs. तो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, who has been appointed as India's first national maritime security coordinator, यानी कि भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वयक किसे नियुक्त किया गया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है, जी अशोक कुमार। देखिए 26/11 का जो मुंबई में जो हमला हुआ था उसके बाद से ही ज़रूरत जो है आन पड़ी कि मैरीटाइम सिक्योरिटी को और मजबूत किया जाना चाहिए। इसी को देखते हुए भारत के पहले नेशनल मैरीटाइम सिक्योरिटी कोऑर्डिनेटर बनाए गए हैं vice admiral retired G Ashok Kumar. आपको जानना चाहिए इससे पहले ये इंडियन नेवी में वाइस चीफ भी रह चुके हैं, अब तो ये रिटायर हो चुके हैं। और आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये इंडिया के first national maritime security coordinator जो बने हैं ये इंडियन नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र यानी एनएसए जो कि फ़िलहाल अजीत डोभाल हैं, इनको रिपोर्ट करेंगे। और जो भी मैरीटाइम सिक्योरिटी से संबंधित जो भी इश्यूज़ हैं उनमें ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के प्रिंसिपल एडवाइज़र रहेंगे। आपको जानना चाहिए इंडिया की जो कोस्ट लाइन है ये 7516 किलोमीटर लॉन्ग है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Bhula valley seen in news recently is situated in which state, यानी कि जो हाल ही में खबरों में रही भुला घाटी किस राज्य में स्थित है ये पूछा जा रहा है। सही आंसर ऑप्शन डी है, हिमाचल प्रदेश। देखिए जो भुला वैली है ये किस लिए न्यूज़ में रही, तो हिमाचल प्रदेश ने अपना फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी पार्क इस्टेब्लिश किया है जिसके तहत जो इंडेंजर्ड हिमालयन हर्ब्स हैं उनको कंजर्व किया जाएगा। और ये जो फर्स्ट बायोडाइवर्सिटी पार्क है इसको मंडी के बुला वैली में सेटअप किया है। हिमाचल प्रदेश से संबंधित यदि हम Current Affairs की बात करें जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जानना चाहिए कि 9th national ice hockey championship ये भी हिमाचल प्रदेश में ही हाल ही में संपन्न हुई है। और आपको जानना चाहिए Himachal Pradesh first smoke free state बन गया है इंडिया का। ये वाला Current Affairs आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। दोनों ही हमने एमसीक्यू फॉर्मेट में पहले डिस्कस किए हुए हैं। Which Indian aircraft participated in Singapore air show 2022? तो किस भारतीय एयरक्राफ्ट ने सिंगापुर एयर शो 2022 में पार्टिसिपेट किया है, भाग लिया है, ये हमको बताना है। ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी है, Tejas mark one, Tejas M K one.
तो देखिए सिंगापुर में एक सिंगापुर एयर शो 2022 हो रहा है और इसी के लिए चांगी इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये सिंगापुर में है, ये आप याद रखिएगा, एक स्टैटिक जी का पार्ट आपके लिए बन जाता है। चांगी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? ये है सिंगापुर में। तो यहाँ पर इंडियन एयरफोर्स के 44 मेंबर का दल उतरा है और इन्होंने सिंगापुर एयर शो 2022 में पार्टिसिपेट किया है। आपको बता दें दो साल में एक बार होने वाला एक इवेंट है ये, यानी कि बाइनियल इवेंट है, जिसमें जो भी ग्लोबल एविएशन इंडस्ट्री है वो अपने प्रोडक्ट्स दिखाती हैं, शोकेस करती हैं और भारत की ओर से तेजस एम के वन ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया है। The Indian Railways is constructing India's first ever cable stayed rail bridge rail bridge situated over Anji river in which state और यूटी। यानी कि भारतीय रेलवे किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में अंजी नदी पर स्थित भारत का पहला केबल स्टे रेल पुल का निर्माण कर रहा है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, जम्मू एंड कश्मीर। तो देखिए जम्मू एंड कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर अंजी रिवर है। अंजी रिवर के ऊपर भारत का पहला cable stayed rail bridge rail bridge ये जो है अंडर कंस्ट्रक्शन अंडर कंस्ट्रक्टिंग है और इसको बना रहा है इंडियन रेलवेज। आपको ये जानना चाहिए। और ये Udhampur Srinagar Baramulla rail link project का एक हिस्सा है जो कि रियासी एरिया को जम्मू एंड कश्मीर माफ़ कीजिएगा, जो कि रियासी एरिया को कटरा से कनेक्ट करेगा। साथ ही आपको जानना चाहिए जब एक बार ये बनकर तैयार हो जाएगा तो इसकी हाइट यदि हम रिवर बेड से मेजर करें तो 331 मीटर हो जाएगी, जो कि पेरिस में एफिल टावर से भी हायर रहेगी। और इस ब्रिज की टोटल लेंथ रहेगी चार सौ तिहत्तर दशमलव दो पाँच मीटर। 96 केबल्स इस ब्रिज को सपोर्ट कर रहे हैं। India and which country signed a letter of intent on new and renewable energy technology. Question में पूछा जा रहा है कि भारत और किस देश ने नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा प्रौद्योगिकी पर एक लेटर ऑफ इंटेंट साइन किया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, ऑस्ट्रेलिया। देखिए आपको ये जानना चाहिए कि लेटर ऑफ इंटेंट का मतलब क्या होता है। लेटर ऑफ इंटेंट का मतलब होता है कोई कोई प्रोजेक्ट है तो हमने उस पर जो है अभी स्वीकृति उस पर दे दी है, यानी कि हमने उस पर मन बना लिया है कि हाँ ये जो प्रोजेक्ट है इस पर हम आगे जाकर काम करेंगे। अभी ऑफिशियल नहीं कर रहे हैं, ऑफिशियली उस पर काम नहीं कर रहे हैं, हमने अपनी इच्छा उस पर जता दी है। तो भारत और ऑस्ट्रेलिया ने अपनी इच्छा जता दी है कि जो रिन्यूएबल एनर्जी से संबंधित जो कोऑपरेशन है, जो सहयोग है, उस पर हम आगे जाकर काम करेंगे और इसका जो ऑफिशियल जो पूरा मसौदा है उसको हम जारी करेंगे। तो इसको बोलते हैं लेटर ऑफ इंटेंट। तो देखिए हाल ही में फोर्थ एनर्जी डायलॉग इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच संपन्न हुआ 15 फरवरी 2022 को। भारत की ओर से इसको ministry of power and new and renewable energy R K Singh ने पार्टिसिपेट यहाँ पर किया है। तो इसी के दौरान इंडिया और ऑस्ट्रेलिया ने लेटर ऑफ इंटेंट एक साइन किया है, किस लिए? New and renewable energy technology के लिए। और हाल ही में हमने ऑस्ट्रेलिया और इंडिया से संबंधित एक और करंट अफेयर पढ़ा था कि इन दोनों ने ही टूरिज्म कोऑपरेशन के लिए, जो टूरिज्म में, टूरिज्म में जो कोऑपरेशन है, ठीक है, उसके लिए एक एमओयू साइन किया है। Which fintech company launched a new age digital banking super app NYE? Options आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन बी है। सो रैपी पे, जो कि एक डिजिटल बैंकिंग, जो कि एक फिनटेक कंपनी है, तो इसने एक digital banking super app launch किया जिसका नाम है NYE। तो ये आप याद रखेंगे NYE। तो यहाँ पर रैपी पे ने 15 मिलियन यूएस डॉलर रेस किए हैं और उसके बाद इस ऐप को लॉन्च किया है। बाकी इस तरह क्वेश्चन में आपको केवल इतना ही जानना होता है। अब हम ये नहीं देखेंगे कि रैपी पे का हेडक्वार्टर कहाँ है या फिर इसके एम डी सी ओ कौन है, वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। वो तो ये हो गया कि आप जो है ए, मतलब वैसी नॉलेज अपने पास रख रहे हैं जो किसी काम की नहीं है। तो इस तरह के क्वेश्चन में आप इतना ही पढ़ा कीजिए जहाँ से भी आप पढ़ते हैं, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट है हमारे पास कि which bank launched agri infinity programme. किस बैंक ने एग्री इन्फिनिटी प्रोग्राम लॉन्च किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है, यस। तो देखिए प्राइवेट सेक्टर बैंक है यस बैंक, तो इसने डिजिटल फाइनेंसिंग सॉल्यूशंस के लिए एक प्रोग्राम लॉन्च किया जिसका नाम है यस बैंक एग्री इन्फिनिटी। तो इसके तहत जो भी एग्री कल्चर से संबंधित जो भी स्टार्टअप्स हैं तो उनमें जो है ये फाइनेंस करने की सुविधा प्रोवाइड कराएगा यस बैंक। बाकी आप जानते हैं यस बैंक के सीईओ प्रशांत कुमार हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और इसकी टैगलाइन है एक्सपीरियंस अवर एक्सपर्टीज। आगे बढ़ते हैं। Which bank has launched the interest only home loan facility for completed residential properties? तो कंप्लीटेड यानी कि जो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टीज कंप्लीट हो चुके हैं उनके लिए किस बैंक ने interest only home loan facility launch किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक। तो स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक इंडिया यानी कि भारत में जो इसकी ब्रांच है, इसने जो कंप्लीटेड रेसिडेंशियल प्रॉपर्टीज़ हैं उनके लिए इंटरेस्ट ओनली होम लोन इस फैसिलिटी को लॉन्च किया है। बाकी आपको जाना चाहिए स्टैंडर्ड चार्टर्ड ये एक British multinational banking and financial services company है। इसका हेडक्वार्टर्स लंदन इंग्लैंड में है। Which insurer launched Fortune Maximizer plan? Options आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस। तो देखिए कोटक महिंद्रा लाइफ इंश्योरेंस ने एक limited pay participating endowment plan launch किया है जिसका नाम है कोटक फॉर्चून मैक्सिमाइजर।
The air forces of which countries will conduct a bilateral tactical airlift exercise Cope South 22? तो देखिए किन देशों के जो एयर फोर्सेज हैं, जो वायुसेना है, वो एक द्विपक्षीय एयरलिफ्ट अभ्यास जिसका नाम कोप साउथ 22 है, इसको आयोजित करेंगे। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, यूएस एंड बांग्लादेश। तो देखिए बांग्लादेश और यूनाइटेड स्टेट्स की जो एयर फोर्सेज हैं ये 20 से 25 फरवरी के बीच एक bilateral tactical airlift exercise organise करेंगे जिसका नाम है कोप साउथ 22। तो ढाका में ये होने वाली है। India plans to prepare digital maps of how many villages under the Svamitva scheme. तो क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि भारत स्वामित्व योजना के तहत कितने गांव के डिजिटल मानचित्र तैयार करने की योजना बना रहा है। सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन ए है सिक्स लाख, छः लाख। तो देखिए union minister of state independent charge science and technology doctor Jitendra Singh, इन्होंने कहा है कि स्वामित्व स्कीम के तहत छः लाख जो भारतीय गांव हैं उनका ड्रोन के जरिए सर्वे किया जाएगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा है कि हंड्रेड इंडियन सिटीज़ के लिए pan India three D maps भी प्रिपेयर किए जाएंगे। आपको जानना चाहिए स्वामित्व स्कीम एक सेंट्रल सेक्टर स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की, और इसको 24 अप्रैल 2021 को यानी कि नेशनल पंचायती राज दिवस के दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। आपको जानना चाहिए जो स्वामित्व स्कीम है इसका उद्देश्य ये है कि जो रूरल रीजन है, जो आपका ग्रामीण इलाके हैं, वहाँ पर जिन लोगों के पास अपनी प्रॉपर्टी के कागजात नहीं हैं उनको उस प्रॉपर्टी की ओनरशिप प्रोवाइड कराई जाए। The Ministry of Road Transport and Highways issued a notification making helmets compulsory for children under what age? तो क्वेश्चन में पूछ रहे हैं कि सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने किस उम्र से कम बच्चों के लिए हेलमेट अनिवार्य करने की अधिसूचना जारी की है, यानी कि नोटिफिकेशन लॉन्च किया है। सही आंसर ऑप्शन बी है फोर। जानेंगे इसके बारे में। देखिए अब नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, तो आज से एक साल बाद, नोटिफिकेशन जारी के एक साल होने के बाद, ठीक है, अब जितने भी चिल्ड्रन हैं जिनकी एज चार साल से कम है और जो पीछे बैठते हैं ना, जिन्हें पिलियन राइडर बोलते हैं, तो टू व्हीलर पर, तो उनके लिए जो है हेलमेट पहनना अनिवार्य होगा। और इसके ये क्यों हुआ है, देखिए जो सेंट्रल मोटर व्हीकल रूल्स 1989 है तो इसको अमेंड किया जाएगा और इसके लिए ministry of road transport and highways ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है पंद्रह फरवरी को। तो देखिए आप यहाँ पर भी देख भी सकते हैं, it is mandatory for children between the age of nine months and four years. तो नौ महीने से और चार साल के जो बीच के जो बच्चे हैं उनके लिए हेलमेट पहनना ज़रूरी होगा।
बाकी आपको जानना चाहिए ये जो रूल्स हैं ऑलरेडी इनके तहत ये हम जो है इन रूल्स के तहत ऑलरेडी ये बताया गया है कि जो चार साल से ज़्यादा के बच्चे हैं, चार साल की उम्र से अधिक के बच्चे हैं, उनको हेलमेट पहनना ज़रूरी है यदि वे टू व्हीलर पर हैं, और यदि चौदह साल से कम के बच्चे हैं और वो कार में जा रहे हैं तो उनको सील्ड बेल्ट लगाना ज़रूरी है। नेक्स्ट हमारे पास Channaveera Kanavi who passed away recently was a poet of which language. तो किस भाषा के कवि थे ये चन्नावीरा कानवी? सही आंसर ऑप्शन सी है कन्नड़। तो देखिए चन्नावीरा कानवी ये कन्नड़ लिटरेचर के जाने माने कवि रहे हैं। इन्हें समन्वयक कवि भी बोला जाता था, पोएट ऑफ रिकन्सिलेशन। इनका हाल ही में 93 की एज में निधन हो गया है। नेक्स्ट है हमारे पास name the union minister of ports, shipping and waterway who flagged off the maiden shipment of steel from Haldia to Pandu through Bangladesh. Options आपके सामने हैं और सही आंसर यहाँ पर ऑप्शन डी रहेगा। तो देखिए केंद्रीय बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्री हैं सर्बानंदा सोनोवाल। इन्होंने बांग्लादेश के रास्ते हल्दिया से पांडु तक स्टील के पहले शिपमेंट को हरी झंडी दिखाई है। तो यहाँ पर भी आगे देख सकते हैं कि इन्होंने जो है सत्रह सौ अट्ठानवे metric ton of finished steel products इनको जो है हरी झंडी दिखाई, जो कि हल्दिया जो कि वेस्ट बंगाल में है, यहाँ से पांडु जो कि आसाम है यहाँ पर जो है पहुँचा है, और ये जो है आपका बांग्लादेश होते हुए गया है। ठीक है, वेस्ट बंगाल से बांग्लादेश होते हुए आसाम ये पहुँचा है। तो ये आपको जानना चाहिए Sarbananda Sonowal. Which bank has tied up with EasyTap to provide integrated point of sale solutions across 4000 locations in India? तो क्वेश्चन में पूछना है कि भारत में 4000 स्थानों पर एकीकृत पॉइंट ऑफ सेल समाधान प्रदान करने के लिए किस बैंक ने ईजीटैप के साथ समझौता किया है? सही आंसर ऑप्शन डी है कोटक महिंद्रा बैंक। तो देखिए point of sales machines provide कराएगा ये 4000 लोकेशंस पर भारत में। ईजीटैप क्या है? एक सॉफ्टवेयर कंपनी है जो कि पेमेंट सॉल्यूशंस प्रोवाइड कराती है। तो कोटक महिंद्रा बैंक के लिए ये पीओएस मशीन्स जो है प्रोवाइड कराएगा। बाकी आप जानते हैं कोटक महिंद्रा बैंक के सीईओ उदय कोटक हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है और टैगलाइन है लेट्स मेक मनी सिंपल. और हाल ही में हमने पढ़ा था कि कोटक महिंद्रा बैंक ने सेम डे सेटलमेंट फीचर अपने जो मर्चेंट्स हैं इनके लिए लॉन्च किया है। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. What is the modified elephant? Answer है ये एक हैकिंग ग्रुप है। Ayushman Bharat health account number has how many digits? Answer is 14। Who is the author of the newly released book titled Fearless Governance? Answer is Kiran Bedi.
Munishwar Nath Bhandari was sworn in as the Chief Justice of which High Court? Answer is Madras. Which organization has released a research report titled Hunger Hotspots? Answer है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि FAO and World Food Programme WFP। आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहे। चलिए आज के अब हमारे इंग्लिश के शब्द देखेंगे। India fumes at Singapore PM's word on Nehru's India tainted MPs. तो देखिए हाल ही में जो सिंगापुर के पीएम हैं इन्होंने बोला है कि जो नेहरू का भारत है वो अब वैसा नहीं रहा है। अब जो यहाँ पर लोकसभा में जो एमपी हैं ये काफ़ी मतलब इनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोप लगे हुए हैं, है ना, करप्टेड हैं, इस तरह की बात इन्होंने बोला है। टेंटेड मतलब यही होता है, ठीक है, जो करप्टेड हों या फिर किसी न किसी तरह से इन्वॉल्व हों, जिनके ऊपर कोई एफआईआर हो, इस तरह की जो चीज़ें होती है ना, तो इस तरह के लोग हैं लोकसभा में, ऐसा बोला है सिंगापुर के पीएम ने। तो इंडिया फ्यूम्स, फ्यूम्स का मतलब क्या हो गया? आज का हमारा शब्द है फ्यूम। तो फ्यूम का मतलब है to be very angry sometimes without expressing it. तो देखिए भारत जो है एंग्री तो है, लेकिन बातचीत के थ्रू अपनी बात पहुंचाई है, है ना। यहाँ पर समन किया है जो सिंगापुर के जो भारत में जो हाई कमिश्नर हैं उनको इस भारत ने समन किया है, उनसे कहा है कि आपके प्राइम मिनिस्टर ने इस तरह के शब्द यूज़ किए हैं हमारी लोकसभा के लिए कि हम सब जो हैं भ्रष्ट हैं, लोकसभा में ज़्यादा जो ज़्यादातर एमपीज़ हैं वो भ्रष्ट हैं, इस तरह की बात जो कही है। तो भारत जो है एंग्री है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, I saw her a week after they had the argument and she was still fuming. तो देखिए यहाँ पर क्या है, आर्ग्यूमेंट होने के एक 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 हफ्ते बाद मैंने उसे देखा और वो अभी भी एंग्री लग रही थी, ठीक है। तो ये मतलब हुआ इसका। नेक्स्ट देखेंगे, the whole episode left me fuming at the injustice of it all. तो पूरा जो एपिसोड है, कोई एपिसोड हो रहा होगा तो उसमें जो इनजस्टिस हुआ है उसको देखकर मैं फ्यूमिंग रहा, यानी कि गुस्से में रहा। दूसरा है हमारे पास PM Modi condoles loss of loss of lives during wedding ritual in Kushinagar. तो देखिए आज का हमारा दूसरा शब्द है कंडोल। तो कंडोल का मतलब क्या होता है? To show sympathy and sadness for the family और friends of a person who has recently died. तो देखिए कोई व्यक्ति की जब मृत्यु हो जाती है, निधन हो जाता है, तो अपनी सांत्वना प्रकट करते हैं, अपना दुख प्रकट करते हैं, उसको बोलते हैं कंडोल। जैसे यहाँ पर देखते हैं, we condole with the families of the deceased. तो जो मरे हुए लोग हैं उनकी जो फैमिलीज़ हैं उनके साथ हम अपनी सांत्वना व्यक्त करते हैं। तो ये इसका मतलब होता है। तो दोनों ही काफ़ी प्यारे शब्द हैं, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
अब देखते हैं आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस। इससे पहले आगे बढ़े फ्रेंड्स, एक बात आपसे करना चाहूँगा। देखिए, डेली कुछ ना कुछ एक दो बच्चे के कमेंट ऐसे आते रहते हैं। कोई लिखता है कि पहले हिंदी में क्वेश्चन पढ़िए, कोई कहता है पहले इंग्लिश में क्वेश्चन पढ़िए, कोई कहता है ऑप्शन मत पढ़िए, कोई कहता है कि केवल हिंदी में ही पढ़िए और कोई कहता है केवल इंग्लिश में ही पढ़िए। तो ऐसे कमेंट पढ़कर मुझको ये लगता है कि आप स्कूल, क्या आप स्कूल की पढ़ाई कर रहे हैं, आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आप में इतना पेशेंस होना चाहिए, है ना। आपके सामने इंग्लिश में भी लिखा है, हिंदी में भी लिखा है, एक्सप्लेनेशन भी लिखा है, ऑप्शंस भी दिए हैं। आप इसकी स्पीड बढ़ा लीजिए या आप इसको स्किप कर लीजिए, थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड कर लीजिए। कई सारे तरह के ऑप्शंस आपके पास हैं। यदि आप डेली इस तरह के कमेंट करते रहेंगे कि अब एक बच्चे के लिए मैंने हिंदी में पढ़ना शुरू किया पहले में, फिर अगले आ गया कि इंग्लिश में पहले पढ़िए, इस तरह से क्या होता है ना, फ़्लो टूटता है। आप देख भी रहे होंगे दो तीन दिन से मेरा फ़्लो जो है थोड़ा ऊपर नीचे चल रहा है। वो इसी वजह से चल रहा है क्योंकि मैं ये नहीं समझ पा रहा हूँ कि पहले क्या करूँ, क्योंकि आप लोग जो है डिस्टर्ब कर दे रहे हैं। और जो आप देखेंगे बड़े बड़े जो मतलब चैनल तो हमारा ही बड़ा है जहाँ पर ज़्यादा ज़्यादा व्यूवर्स आते, व्यूवरशिप ज़्यादा रहती है, वो केवल हिंदी में लिख के रखते हैं और इंग्लिश में जो है क्वेश्चन को पढ़ देते हैं। फिर उसके बाद कई सारा टाइम लेते हैं, लाइव उसमें लाइव चैट चल रही होती है, बच्चों के साथ भी उसमें लगे रहते हैं, बच्चों के कमेंट पढ़ते रहते हैं, उनको जो है तीन तीन चार चार हज़ार लाइव देख रहे होते हैं बच्चे, उसमें उनका टाइम वेस्ट भी नहीं होता। और एक एस्पिरेंट ने तो ये लिखा हुआ था कि आप आपके जो वीडियो पर व्यूज़ इसलिए ज़्यादा नहीं आते क्योंकि Current Affairs की PDF अवेलेबल है, तो कौन इतनी लंबी वीडियो देखेगा बीस मिनट की, ये लंबी है बताइए। आप देखिएगा एक एक डेढ़ डेढ़ घंटे की Current Affairs की वीडियोज़ होती हैं और क्वेश्चन होते हैं उसमें दस, क्योंकि लाइव चल रही होता है ना, सब लाइव चल रहा होता है, बच्चों के कमेंट्स पढ़ते रहते हैं, तो इससे क्या होता है ना, टाइम निकलता है। जितना ज़्यादा लंबा लेक्चर होगा उतने ज़्यादा व्यूवरशिप आएगी, उतना ज़्यादा वॉच टाइम आएगा कि अब एक घंटा देखा बच्चों ने, ठीक है, दो घंटे देखा है, तो उससे जो है रेवेन्यू ज़्यादा होता है। तो यहाँ पर ऐसा सीन नहीं है। यहाँ पर आपके लिए मैं, आपने देखा भी होगा बीच में इधर उधर की बात नहीं करता हूँ, मैटर रहता है कि आपको कंटेंट प्रोवाइड करा जाए बेस्ट से बेस्ट। तो थोड़ा पेशेंस आप लोग भी रखिए, आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, इन सब चीज़ों को साइड रख दीजिए कि पहले हिंदी पहले इंग्लिश, या ऑप्शन मत पढ़िए, या टाइम वेस्ट हो रहा है। इसमें कैसे टाइम वेस्ट हो सकता है? ऑप्शन पढ़ने वाला तो मुझे समझ ही नहीं आया। ऑप्शन वैसे अब तो मैं पढ़ता नहीं, पहले पढ़ता था। जब आप एग्ज़ाम में जाते हो तब भी तो ऑप्शन पढ़ते हो, ये डायरेक्ट सीधा राइट आंसर पे ही क्लिक होता है, बाकी के तीन ऑप्शन आपको दिखते ही नहीं। ऐसा भी होता है क्या?
तो ऐसा मत किया कीजिए, हर तरह के बच्चे हैं, कुछ को हिंदी समझ में आती है, कुछ को इंग्लिश समझ में आती है, दोनों का ध्यान रखना होता है। इसलिए मैं आपको पूरा बताता हूँ, हिंदी में भी बताता हूँ, फिर इंग्लिश में भी बताता हूँ, उसका आंसर भी फिर दोबारा एक्सप्लेनेशन में बताता हूँ। एक एस्पिरेंट ने लिखा होता है कि आप तीन तीन बार बताते हो, हिंदी में भी इंग्लिश में भी, फिर एक्सप्लेनेशन में भी वही बात बताते हो। तो ये तो आप लोगों के लिए और भी अच्छा है ना, छप जाएगा माइंड में। इतना तो पेशेंस थोड़ा रखा करो, है ना। अब आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो यार, इस तरह की चीज़ें जो है अच्छी नहीं लगती डेली डेली कमेंट्स में। चलिए अब देखते हैं आज के assignment questions. Who is the only other athlete apart from Mirabai Chanu to have won an Olympics medal in weightlifting? तो मीराबाई मीराबाई चानू के अलावा और कौन एथलीट है जिसने वेट लिफ्टिंग में ओलंपिक मेडल जीता है? Which country's PM invoked Emergencies Act to quell trucker led protest against COVID health rules? The scheduled tribes are promised political reservation under which article of the Constitution of India? Agricultural Products Export Development Authority यानी कि APEDA celebrated its 36th foundation day on which date? Finance Minister Nirmala Sitharaman participated in the first G20 Finance Ministers and Central Bank Governors meeting under G20 presidency of which country? तो इसमें तो आपको डायरेक्ट ये बताना है कि फ़िलहाल जी ट्वेंटी की जो प्रेसिडेंसी है ये किस कंट्री के अंडर में चल रही है। ठीक है, कोशिश कीजिएगा। देखिए जो दूसरा क्वेश्चन है ये भी Current Affairs से संबंधित है, ये पहले वाला जो है स्पोर्ट्स से संबंधित है, स्टैटिक में आ जाता है अब, बाकी ये पॉलिटी से संबंधित है और ये भी आपका जो है स्टैटिक से संबंधित है। तो क्वेश्चन तो कोशिश कीजिएगा कि पांचों क्वेश्चन के आंसर आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड कराएं। साथ ही Current Affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ और फेलो स्टूडेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का इस वीडियो सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.